भागलपुर के स्वास्थ विवस्ताओं का निरिक्षन करने प्रदेश के स्वास्थ विभाग के प्रधान सच्चिव प्रत्य अम्रिद भागलपुर पहुचे प्रधान सच्चिव नहीं जवाहला नेहरू चिकित्सा महाविद्याले एवं अस्पिताल और सिविल सर्जन के स्तर पर चल रहे कोविट केर सेंटर का बारीकी से निरक्षिन किया इस दोरान प्रधान सच्चिव प्रत्य अमरिज JLNCH के आइसोलेशन वार्ड और आइस्यू की मौजूदा विवस्ता से काफी संतुष्ट दिखे निरक्षिन के बाद प्रधान सच्चिव नहीं अस्पिताल और जिले के प्रिश्वासनिक अधिकारियों के साथ बैठब की बुख्य रूप से जो आज जो विजिट का उदेश ये था मैं देखने आया था ये जो डेडिकेटड कोविड हॉस्पिटल है भागलपूर में मेरे साथ सचीव स्वास्त लोकेश संयुक सचीव संजीव तो हम लोग आज ये देखने आये थे इसके फंक्शनिंग को और हम लोग वार्ड के भीतर गए और कोविड पेशन्स जहां रह दखा है सब लोग मिलकर प्रयास कर रहे हैं मैं सभी चिकित्सा कर्मियों टॉक्टर्स जिला प्रसाशन के टीम सभी को इसके लिए जन्यवाद दे रहा हैं कि सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं जो कुछ अबजर्वेशन्स हैं वो अभी हम लोगों ने कहा है उसका अनुपालन करने के लिए जैसे हिल्थ बुलेटिन होता है जो मरीज धिकर होते हैं उनकी जानकारी उनके अभिभावकों को होनी चाहिए अटेंडेंट्स को वो सिस्टम कल से ही लोग शुरू करेंगे और कृपया करके आपके माध्यम से तमाम भागलपूर के लोगों से हम लोग अनु आप लोग मीडिया करनी लोग आप लोग भी सजग रहें मास्क पहनिये सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नेमित रूप से कीजिए ये दोनों बहुत हम लोग के लिए जरूरी है और पुरे राज्ज में यह अब हम लोग की कोशिश है कि विभिन जगों पर जहां हम लोग ग गती किस प्रकार दें यही उदेश्य है क्योंकि यह जो लड़ाई है राजसरकार के द्वारा यथा संभव जितनी करवाई है और एक दो दिन में कल परसों में आप लोग कुछ और सुनेंगे और लोगों के पायदे के लिए कुछ और स्टेप्स कल परसों में लिए जा रह और अंत में मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि सभी भागल पूर वासियों को और आस्पास जिले को लोगों को मैं पुनान रोफ कर रहा हूं पहबित होने की जरुरत नहीं है भागलपूर में जो वेवस्था है उस वेवस्था जो लोग आ रहे हैं बाहर उनसे भी बात कर लिए आज हम लोगों ने देखा है तो यहां जो भी वेवस्था है वो परियाप्त है और यहां के लोगों के लिए है उसका लाब उठाएं लाइफ 24 मीडिया इंसिट्यूट एड्मिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170